Hello friends, welcome to our channel Jharkhand Pariksha. Students, आज फर्स्ट ऑफ June है और आज से झारखंड से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बन सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उन सभी पर हम लोग डिस्कशंस करने वाले हैं। और अंत में मैं आपसे दो क्विज क्वेश्चंस भी पूछने वाला हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। ये पहला क्विज क्वेश्चन तो आपका Jharkhand current affairs से ही रिलेटेड होगा और दूसरा क्विज क्वेश्चन आपका झारखंड जीएस से रिलेटेड होगा। और आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका रिपोर्ट कह लीजिए जो सर्वे बेस्ड रहता है उसके बारे में डिस्कशंस करने जा रहे हैं, ताकि आपका मेंस और इंटरव्यू तक का नोट्स तैयार हो जाए। जो डेली बेसिस पर आपका आर्टिकल्स पढ़ते हैं वेरियस न्यूज़पेपर्स में, अगर इंग्लिश पढ़ते हैं ना तो आपको सजेशन अगर चाहिए तो मैं आपको बोलूँगा कि आप हिंदू का आर्टिकल्स पढ़ा करें, साथ ही आप डिक्शनरी शुरू शुरू में काफ़ी दिनों तक आपको डिक्शनरी की ज़रूरत पड़ेंगे, लेकिन यही टाइम रहता है आपको आलस नहीं दिखाना। अगर अभी आप आलसी बन जाएंगे और वो छोड़ देंगे ना तो आपका जो वोकेबलरी है कभी स्ट्रांग नहीं हो पाएगा। अगर आप एसएससी सब के एस्पिरेंट्स हैं तो वहाँ पे आपको सिनोनिम, एंटोनिम्स या फिर अगर बैंकिंग के एस्पिरेंट हैं तो वहाँ पर जो होता है ना कभी कभी जब आपसे कॉम्प्रिहेंशन पूछा जाता है मेंस में आईबीपीएस या एसबीआई का, तो डायरेक्ट हिंदू का ना आर्टिकल को वहाँ से उठा के कॉपी पेस्ट कर दिया जाता है। बहुत बार ऐसा हुआ, इसलिए आपको आर्टिकल्स पढ़ना चाहिए ताकि आप अच्छे से वहाँ पर आंसर को अपने फ्रेम कर पाएंगे और एक बेसिक इंसाइट आपको पहले से अंदाज़ा रहेगा उसके बारे में, उस टॉपिक के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका the global adult tobacco survey, ये उस सर्वे का नाम है जो किया गया है। ठीक, सर्वे का नाम याद रखना है। ये काफ़ी ऑथेंटिक सर्वे है और इसे आप बहुत अच्छे से कोट कर सकते हैं कहीं भी। जितना भी फैक्ट, जितना भी डेटा आप इसमें मैं बताने जा रहा हूँ, जितना भी याद रख पाए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। प्री में इस टाइप का क्वेश्चन जनरली नहीं पूछा जाता है। इस तरह के क्वेश्चंस को आप जो है कोट कर सकते हैं मेंस और इंटरव्यू में, वहाँ पर आप प्रेजेंट कर सकते हैं। जब आपका ओपिनियन मांगा जाएगा, आपसे फॉर्मुलेशंस में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उस समय पर। देखिए स्टूडेंट्स, बहुत लोग बोलते हैं कि सर इंटरव्यू के लिए क्यों बताते हैं। आप एक बात जान लीजिए, अगर आप जेपीएससी के एस्पिरेंट हैं तो जेपीएससी या फिर कोई भी स्टेट पीसीएस के एस्पिरेंट हैं तो एक दिन में ना आप सोचते हैं कि पहले प्री कर लेंगे, फिर तीन महीना के बाद मेंस करेंगे, फिर जो समय मिलेगा इंटरव्यू। ऐसे नहीं होता है, आपको साथ में सभी का तैयारी लेके चलना रहता है। इंटरव्यू बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट जब आपका मेंस का रिजल्ट आ जाएगा ना, तब आप देखिएगा बीस हज़ार बोलिए बीस हज़ार का फीस होगा, तीस हज़ार का फीस होगा, पचास हज़ार तक चार्ज करते हैं इंटरव्यू के लिए। और इंटरव्यू स्किल्स ऐसा है ना स्टूडेंट्स कि आप विद इन वन मंथ में आप सोचते हैं ना कि डेवलप कर लेंगे एकदम ढेर सारा डेटा को एक साथ मगअप करके, तो ये मगअपिंग वाला कॉन्सेप्ट सबसे बेकार होता है, मैं आपको बता रहा हूँ। कितना आप कितना तुक्का लगा पाएंगे? जो दो साल से तैयारी कर रहा है आप उसके सामने टिक पाएंगे वो एक महीना का आप जो मगअप करके? ऐसा नहीं होता। इसीलिए डेली का डेली ये सब करना चाहिए। इसलिए मैं ये आर्टिकल्स कराते रहता हूँ, इसकी इंपॉर्टेंस समझिएगा।
कल क्वेश्चन है आपका, the global adult tobacco survey द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार झारखंड की कितनी फीसदी आबादी किसी न किसी रूप में तंबाकू का सेवन करती है? किसी न किसी रूप में इसलिए यहाँ पे लिखा हूँ क्योंकि यहाँ पर आपका तंबाकू दो तरह का हो गया, एक धुआं एक धुआं रहित, तो इसलिए यहाँ पर लिखा गया डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में कंज्यूम। तो इस क्वेश्चन, इस रिपोर्ट के अनुसार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 38.9%। अब एक एक करके हम लोग थोड़ा सा इसमें फैक्चुअल डेटा इसमें थोड़ा सा ज़्यादा है, जितना भी आप याद रख पाए वो आप ही के लिए फ़ायदा होगा। चलिए अब क्यों डिस्कशन कर रहे हैं वो भी थोड़ा समझ लीजिए। थर्टी फर्स्ट मई जो है उस समय आपका मनाया जाता है वर्ल्ड नो टोबैको डे, ठीक है। और इसमें इसका इस बार का जो थीम है आपका कमिट टू क्विट, ठीक है। इस कारण से आपको ये जो आर्टिकल है काफ़ी इंपॉर्टेंस बन जाता है current affairs point of view से भी। अब एक एक करके हम लोग सारे फैक्चुअल डेटा को कवर करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है आपका, the global adult tobacco survey द्वारा जारी किए गए ताज़े आंकड़ों के अनुसार झारखंड की 38.9 फीसदी आबादी, जिसमें सिर्फ एडल्ट्स को कंसिडर किया गया है, किसी न किसी रूप में तंबाकू का सेवन करती हैं। इसमें जो है आपका 11.1% जो है वो धुएं वाले तंबाकू का उपयोग करती है, जिसमें मैक्सिमम धुएं वाले तंबाकू की अगर बात करें तो वो सिगरेट वाला कैटेगरी आता है, सिगरेट, हुक्का and that in that sense. इसमें से 20 फीसदी जो है आपके पुरुष हैं और इसमें से भी आपका जो है करीब 9.8 नियमित सिगरेट का उपयोग करते हैं। और शहर और ग्रामीण का भी इस तरह का क्लासिफिकेशन याद रखना चाहिए। तो इसमें जो है आपका 55.4% जो है अर्बन है और 5.7% जो है रूरल है, मतलब एक समानता सिमिलैरिटी है यहाँ पर, ठीक है। तो आप ना देखिए, आप इसमें सोच रहे होंगे कि टोटल अगर 11.1 है तो यहाँ पे पुरुष परसेंटेज 20% कैसे है, उसका 11.1% आबादी का 20% रेशियो प्रोपोर्शन वाला कॉन्सेप्ट समझे है ना ठीक से, वही चीज़ यहाँ पे लागू है। मैंने अभी यहाँ पर इसलिए बता दिया ताकि आगे नहीं समझाना पड़े। वही 48% जो है वो बिना धुएं वाले तंबाकू का सेवन करती हैं और इसमें से 35.4% आबादी में 54% पुरुष हैं और 15.7% महिलाएं और शेष जो है आपका 30.3% युवा है। और इसमें से 26.3% जो ग्रामीण और thirty two eight, thirty two point eight percent शहरी आबादी है। ये इसमें किसमें है? ये इसमें से है 48% वाले से। ये सर्वे किन के द्वारा कराया गया ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, कुछ तो इसका ऑथेंटिकेट बॉडी होगा ना जिस कारण से पढ़ रहे हैं। ये सर्वे जो है भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, विश्व स्वास्थ्य संगठन जिसे हम लोग कहते हैं आपका हेड, हेड कौन है अभी डब्ल्यू एच ओ के, टेड्रोस एडहेनम, याद रखेंगे, और Tata institute of social science, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है, के सहयोग से इसको किया गया था। इससे पहले किए गए सर्वे की तुलना में झारखंड में तंबाकू उपयोग करने वालों की संख्या में करीब 1.5% की इंक्रीमेंट हुई है। झारखंड में खैनी और गुटखा गुटखा मुख्य धुआं रहित तंबाकू है, जिसमें 26.6% लोग खैनी तथा करीब 8.3% लोग गुटखा खाते हैं। वहीं शेष लोग तंबाकू से बने अन्य नशीली पदार्थ का उपयोग करते हैं। पहले 17.6 जो थी आपका तंबाकू शुरू करने की उम्र थी, साल थी, वह जो अब अब बढ़कर इस सर्वे में 19.4 इयर्स कैलकुलेट किया गया है। सर्वे में यह भी पाया गया है कि 15 से 17 इयर्स के बीच के बीच में तंबाकू उपयोग करने की कर, करने वालों की संख्या घटी है। पहले से सर्वे में इस उम्र वर्ग के sixty sixteen point seven percent लोग तंबाकू का उपयोग किया करते थे, जो इस बार के सर्वे में आपका 10.6% पाया गया। आप समझ गए होंगे आंसर्स को किस तरह फ्रेम किया जाता है। थोड़ा सा पहले बेसिक बताइए, उसके बाद कंपैरिजन करिए रूरल और अर्बन एरियाज में, और उसमें भी देखिए कि आप जिस बारे में लिख रहे हैं ना उसमें क्या क्लासिफिकेशन है। जैसे यहाँ पे टोबैको में क्लासिफिकेशन है with smoke and second without smoke, समझ रहे हैं ना। उसके बाद लास्ट में आप जब आएंगे आप वहाँ पर क्लासीफाई करिए एग्जाम्पल्स के साथ, फिर वहाँ पे आप डाइवर्जेंस की ओर चले जाएंगे जिसमें आप रूरल और अर्बन में बांटकर अपने आंसर को समझाएंगे। उसके बाद लास्ट में जो है जैसे यहाँ पर लिखा गया ना, पिछले बार के डेटा से कंपेयर करेंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। समझिएगा किस प्रकार से प्रेजेंट करता हूँ मैं, और आपको भी इसी तरह से प्रेजेंट करना है। थोड़ा डेटा वाला क्वेश्चन था, लेंदी हो गया, कोई बात नहीं, कभी कभी पढ़ना चाहिए। चलिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन होगा, झारखंड में मुख्यमंत्री राहत किट के वितरण में इनमें से कौन सी संस्थान सहयोग कर रही है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, JSLPS, जिसे हम लोग इसका फुल फॉर्म होता है Jharkhand state livelihood promotional society, और इसकी स्थापना की गई थी 2009 में, और ये किसके अंडर आता है? झारखंड ग्रामीण विभाग के अंडर आता है। इसके बारे में तो कई दफ़ा हम लोगों ने अभी तक पढ़ लिया। इसमें मेरा मेन एम ये है इस क्वेश्चन को डालने के पीछे, आपको तीन तरह का रिलीफ किट के बारे में इस क्वेश्चन के थ्रू पता लग जाए। पहला तो सीएम रिलीफ किट हो गया, और दो हम लोग इस क्वेश्चन में आगे पढ़ेंगे। चलिए फर्स्ट पॉइंट है आपका, JSLPS संपोषित सखी मंडल की बहनें और आंगनबाड़ी सेविकाएं के द्वारा गांव के गांव में बीमार लोगों के बीच मुख्यमंत्री राहत किट का वितरण किया जा रहा है। प्रत्येक आंगनबाड़ी वर्कर को 10-10 किट प्रदान किए जा रहे हैं, जिसमें वो संक्रमित लोगों को इन्हें ये उपलब्ध करा रही, यानी जो भी अभी कोरोना इन्फेक्टेड और होम आइसोलेशन में रह रहे हैं गाँव में, ग्रामीण इलाके। राज्य भर में 38,432 आंगनबाड़ी केंद्र हैं, याद रखेंगे, अपना नोट्स को अपडेट कर लेंगे बुक्स में। इस, इस इसके लिए three lakh eighty four thousand three hundred twenty kit वितरण के लिए उपलब्ध कराए जाने हैं, जिसमें से अभी तक आपका 1 लाख जो है बन चुका है। इसके लिए JSLPS की मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी नैन्सी सहाय को नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है। नैन्सी सहाय का नाम फैमिलियर लग रहा होगा ना, कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था इन्हें देवघर का डीसी नियुक्त किया गया है, जिससे अब यहाँ से इनका ट्रांसफर करके इन्हें JSLPS का मुख्य कार्यपालक अधिकारी नियुक्त किया गया है। चलिए इसके अतिरिक्त आयुर्वेदिक, चलिए एक और किट हो गया, एक किट तो सीएम रिलीफ किट हो गया, दूसरा हो गया आयुर्वेदिक, होम्योपैथी और यूनानी किट, इसे भी डिस्ट्रीब्यूट करने किया जाना है। उसके बाद आता है आपका बेसिक हेल्थ किट, इसका उपयोग करने की भी योजना है, जिसमें सामान्य दवाइयाँ जैसे कि paracetamol, zinc, vitamin C, vitamin D और आयरन की गोलियाँ उपलब्ध होंगी ताकि शरीर को बूस्टअप किया जा सके। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन समझ आ गया होगा। उसके बाद है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझेंगे। नीति आयोग द्वारा जारी एनीमिया मुक्त भारत में झारखंड का पूरे देश में कौन सा स्थान है? तो इस ये जो है जारी किया गया नीति आयोग के द्वारा और इसमें जो है झारखंड का पूरे देश में फोर्टीन्थ स्थान है। एक एक करके सारे पॉइंट को देख लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है आपका, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार की ओर से या उस उनके द्वारा एनीमिया मुख्य मुक्त भारत कार्यक्रम से संबंधित वर्ष 2020-21 का वार्षिक स्कोर कार्ड रिलीज़ किया गया है, जो आपका डिस्ट्रिक्ट एंड स्टेट्स के लिए है। इसमें इस रैंकिंग में झारखंड पूरे राज्य में, सॉरी पूरे भारत में फोर्टीन्थ स्थान पर रहा है, जबकि राज्य स्तरीय प्रदर्शन की बात की जाए तो गुमला जो है आपका प्रथम स्थान पर है। रैंकिंग के अनुसार ये इंपॉर्टेंट, यहाँ से सारा रैंकिंग याद रखेंगे जो भी डिस्ट्रिक्ट इन्वॉल्व है झारखंड में, मतलब इंक्लूडेड, सॉरी इन्वॉल्व में इंक्लूडेड कहा जाए। रैंकिंग के अनुसार गुमला जिले को समग्र सूचकांक के साथ 64.9 अंक मिले हैं, पॉइंट्स मिले हैं। वहीं दूसरी ओर 60.1 पॉइंट्स के साथ समग्र यानी एग्रीगेट, ठीक ना, के साथ आपका लोहरदगा जिला दूसरे स्थान पर रहा है, तीसरे स्थान पर गोड्डा जिला रहा है। ठीक है, पहला दूसरा तीसरा इंपॉर्टेंट है। पहला कौन सा, गुमला, यहाँ पर अलग से करता हूँ, गुमला हो गया, दूसरा हो गया लोहरदगा, तीसरा हो गया आपका गोड्डा। ठीक है, नीति आयोग द्वारा एनीमिया नियंत्रण के लिए चिन्हित पांच जिलों के रैंक में गुमला झारखंड से कितना है ये भी याद रखें, पाँच, ठीक ना, गुमला पहला, तीसरा हो गया आपका गोड्डा हो गया, बोकारो पांचवा हो गया और सोलह हो गया सिमडे सिमडेगा, और सेकंड में तो आप अब यहाँ पे पढ़ा ना आपने लोहरदगा। अब पांचों जिला का रैंकिंग याद हो गया होगा, याद रखिएगा। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, केंद्र सरकार ने झारखंड से कितने अधिकारियों को डीआईजी रैंक में इम्पैनल किया है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चार है। केंद्र सरकार ने देश भर के 109 अधिकारियों को डीआईजी रैंक में इम्पैनल किया है, जिसमें इनमें से झारखंड कैडर के चार अधिकारी भी शामिल हैं। झारखंड कैडर के 2006 बैच के अधिकारी Kranti Kumar Gandeshi, Anoop T Mathew, A Vijayalakshmi और माइकल राज एस शामिल हैं। इन पैनल हुए चार अधिकारियों में तीन Anoop P Mathew, Michael Raj S और क्रांति कुमार गणेदेशी केंद्र प्रतिनियुक्ति पर हैं, जबकि ए विजया लक्ष्मी पुलिस मुख्यालय में डीआईजी कार्मिक हैं। केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर गए ऑफिसरों को केंद्र में डीआईजी रैंक दिया जाएगा।
चलिए आप थोड़ा प्रीवियस कुछ क्वेश्चन को डिस्कशन कर लेते हैं। इसमें एक चीज़ और बता दूंगा, इस क्वेश्चन को डिस्कशन करते समय ध्यान से सुनिएगा। नई खेल नीति 2020 के अनुसार ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ी के कोच को कितने रुपए देने का प्रावधान किया गया? ये जो हम लोग खेल नीति डिस्कस कर रहे हैं ना, ये झारखंड का खेल नीति डिस्कशन किया जा रहा है, ठीक ना, पूरा देश का नहीं। क्योंकि इस क्वेश्चन के लिए जो पूछा गया कोच को कितने रुपए दिया जाएगा जो ओलंपिक में आपको मेडल दिलाएंगे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 10 लाख। 75 लाख के साथ नहीं जाएंगे, 75 लाख देश वाला है, ठीक ना। यहाँ पर मैं पूछ रहा हूँ इस स्टेट के कोच को, समझ गए होंगे डिफरेंस दोनों में, इसीलिए मैंने जानबूझ के यहाँ पर 75 लाख डाला था, कंफ्यूज होंगे और कुछ लोग हुए भी हैं कंफ्यूज, लेकिन आगे से नहीं होना है, ठीक है। चलिए झारखंड खेल यह यहाँ पर तो लिखा गया, आप अच्छे से समझिए, 3 बुलेट है इंपॉर्टेंट। गोल्ड मेडल जो जीतता उनके लिए 2 करोड़, सिल्वर के लिए 1 करोड़, ब्रॉन्ज के लिए 75 लाख। आसान है, सिंपल है, कुछ नहीं करना, 2 1 75 मैंने इसी तरह याद रखा, आप भी इसी तरह याद रख सकते हैं। अब आ जाइए स्टेट लेवल, मतलब विश्व कप जो होता है ना, जैसे हॉकी वर्ल्ड कप, उसमें अगर कोई मेडल जीतता, आर्चरी वर्ल्ड कप में अभी मेडल जीता है ना, तो उन्हें कितना मिलेगा? गोल्ड मेडल का हो गया 20 लाख, 15 लाख, 10 लाख। इसे आप स्टूडेंट वाला स्कीम के साथ रिलेट करके याद कर सकते हैं। और ओलंपिक में मेडल जिताने वाले खिलाड़ी के कोच को, जीतने वाले खिलाड़ी के कोच को 10 लाख रुपए दिया जाएगा। और पदक जीतने वाले सीनियर खिलाड़ियों को प्रति माह कितना है? 6000 रुपया। तीनों बुलेट को ध्यान से याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, और बेरोजगारी भत्ता, ये तो जब खेल नीति मैंने पढ़ाया है ना, तो ये वर्गीकरण वाला जो कॉन्सेप्ट है वो मैंने अच्छे से समझाया हुआ है। चलिए जीएस क्वेश्चन था आपका, झारखंड में रोलैक्ट एक्ट उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस के विरोध का नेतृत्व किसने किया था? तो बहुत लोग सिर्फ बारेश्वर सहाय और या गुलाब तिवारी के साथ जा रहे थे, ऐसा नहीं है, इन दोनों का ही इसमें इक्वल कंट्रीब्यूशन रहा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, जो भी ऑप्शन रहा आप यहाँ, option number F, C and D दोनों, ठीक है। कभी कभी ये थोड़ा सा जानबूझ के मैंने टिपिकल ये फ्रेम करा था ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। आज के लिए आपका क्विज क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर करेंगे। झारखंड से किनका चयन तक्षशिला बाल साहित्य सृजन पीठ फेलोशिप अवार्ड 2020 के लिए किया गया? ये झारखंड से जो है ना युवा कवयित्री हैं, युवा आदिवासी कवयित्री टू बी प्रिसाइज, और इन्हें बहुत सारा अवार्ड्स मिल चुका है। चलिए ऑप्शन है जनशिता क्रिकेटा, ज्योत्पल दत्ता, निरुत्पल मृणाल, कृतिका पांडे। अब अपने आंसर को हमें कमेंट बॉक्स में करें। और जीएस का क्वेश्चन है, पायराइट्स उत्पादन में झारखंड का पूरे देश में कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? पायराइट्स के बारे में अगला जो कल का वीडियो लेक्चर होगा उसमें अच्छे से बता दूंगा। ये क्लास ट्वेल्थ का कॉन्सेप्ट है, इसमें बहुत को कन्फ्यूजन हो सकता है। चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching this video.